हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज वीडियो में हम बात करेंगे David Fincher all movies list के ऊपर। बहुत कम ऐसे हॉलीवुड डायरेक्टर्स हैं कि जिनकी सारी की सारी मूवीज मैं देख चुका हूँ। उसमें के सबसे पहले डायरेक्टर आते हैं क्रिस्टोफर नोलन, सेकंड नंबर पे क्वेंटिन टैरेंटिनो, जिनके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको जरूर से मिलेगा। और तीसरे डायरेक्टर है David Fincher. अगर आप मिस्ट्री सस्पेंस थ्रिलर फिल्मों के हार्डकोर फैंस हो और आपने David Fincher की कोई भी मूवी नहीं देखी है, ऐसा शायद ही पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि उन्होंने अपने करियर में ज्यादातर मूवियां इस किस्म की ही बनाई है और कुछ ट्विस्ट एंडिंग वाली, कुछ फैंटेसी फिल्म्स भी बनाई है और साथ ही साथ दो बायोग्राफिकल फिल्म भी बनाई है। तो ये कौन कौन सी मूवीज उन्होंने बनाई है, वो सारी मूवीज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। David Fincher के करियर की सबसे पहली मूवी थी एलियन 3। अब हालांकि एलियन 3 इस मूवी के डायरेक्शन को David Fincher हमेशा नकार देते हैं। इसके पीछे की वजह साफ थी। देखिए, एलियन 1 और एलियन 2 उस वक्त की मास्टरपीस मूवीज थी और जब उसका सीक्वल यानी एलियन 3 बनाने के लिए David Fincher के पास आया तो वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे। लेकिन जब वो फिल्म डायरेक्ट करने गए तो माहौल कुछ ऐसा था कि ऑलरेडी फिल्म की कहानी कई बार लिखी गई थी, उसके ऑलरेडी बने बनाए सेट्स थे और उनको सिर्फ डायरेक्शन का काम थमाया गया। और जब उन्होंने वो स्क्रिप्ट देखी और जब सेट्स देखे तो उनको कई सारे चेंजेस उसमें करने थे, लेकिन ऑलरेडी सब कुछ बना बनाया था तो वो कुछ खास चेंज नहीं कर पाए। लेकिन कैसे तैसे उन्होंने इस फिल्म का डायरेक्शन कंप्लीट किया और उसके बाद जब एडिटिंग करने बैठे तो स्टूडियोज वालों ने एक नया नवेला डायरेक्टर आया है देख के उसके ऊपर अपनी धौस जमाना शुरू किया, जिसको देख के David Fincher ने कहा भाई साहब नमस्ते, मैं जा रहा हूँ ये फिल्म छोड़ के, आपको इसके साथ जो करना है वो करो। और किसी और ने एडिट करके फिर ये फिल्म हमारे सामने रखी गई थी, जिसका एक वाहियात नतीजा ये फिल्म हमको नजर आती है। तो अगर आपको कोई भी ये कहता हुआ सुने कि David Fincher की पहली फिल्म एलियन 3 है तो टेक्निकली है, बट एक्चुअली प्रैक्टिकली देखा जाए तो इस फिल्म में उनका कोई भी इंपैक्ट आपको नजर नहीं आएगा। इसके बाद सेकंड नंबर पे फिल्म आती है सेवन। इस फिल्म से David Fincher ने अपनी छाप लोगों के ऊपर छोड़ी। इस फिल्म में दो डिटेक्टिव रहते हैं, जिसमें से एक का रोल प्ले किया है एक्टर ब्रैड पिट ने और दूसरे का रोल प्ले किया है मॉर्गन फ्रीमन ने। इनके इलाके में कत्ल होने शुरू हो जाते हैं और जब इस कत्ल का इन्वेस्टिगेशन करते करते वो अंदर चले जाते हैं तो उनको पता चलता है कि ये कत्ल जो है ये नॉर्मल लोगों के कत्ल नहीं हो रहे हैं, बल्कि पुराने किताबों में जो 7 पाप लिखे गए हैं उन पापों की सजा देने का काम यहाँ पे कातिल कर रहा है, यह हमारे डिटेक्टिव्स को नजर आता है। और फिर वो अपना इन्वेस्टिगेशन करते करते आगे बढ़ते हैं।
ऐसे में उनके ऊपर हमला होता है। अब हमला जब कातिल करता है तो क्या इन दोनों में से किसी की जान जाती है या ये दोनों बच पाते हैं, और क्या ये उस कातिल को पकड़ने में कामयाब होते हैं या नहीं होते, वो आपको इस फिल्म में देखने मिलेगा। और भाई साहब इस फिल्म का जो आधे घंटे का पोर्शन था जहां पे कातिल हमारे सामने आ जाता है और वो जिस तरीके की हरकतें करता है, भाई देख के बदन पे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो वो अनुभव अगर आपको करना है तो इस फिल्म को आप जरूर से देखिए। इसके बाद थर्ड नंबर पर फिल्म आती है the game. इस फिल्म में माइकल डगलस आपको लीड रोल में नजर आएंगे। अब माइकल डगलस जो है वो एक डिप्रेस्ड आदमी है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, इसके पास पैसे की कोई कमी नहीं है, लेकिन इसकी जिंदगी में इसका साथ निभा सके ऐसा कोई भी इसकी जिंदगी का बचा नहीं है। कोई दोस्त नहीं है, कोई रिलेटिव्स नहीं है, सिर्फ इसका एक भाई रहता है जो इसके बर्थडे के दिन आता है। तो वो बोलता है कि भाई मैं तेरे लिए एक गिफ्ट लाया हूँ, और वो एक कार्ड देता है और बोलता है कि एक कंपनी है जो अलग अलग किस्म के गेम खेलती है, तुम जरूर से इस कंपनी को एक बार विजिट करना, तुमको मजा आ जाएगा। और भाई साहब इसमें जब माइकल डगलस उस कंपनी को विजिट करने जाता है, उसकी पूरी जिंदगी उथल पुथल हो जाती है। उसको जान बचाने के लिए इधर भाग उधर भाग ऐसी नौबत आ जाती है। अब ये नौबत का वो सामना कर पाता है या नहीं कर पाता है, ये आपको इस फिल्म के एंड में देखने को मिलेगा। और इस फिल्म की एंडिंग देखने के बाद आप सही मायने में David Fincher के डायरेक्शन की तारीफ किए बिना नहीं रहोगे। इसके बाद चौथे नंबर पे इन्होंने फिल्म बनाई थी फाइट क्लब। हालांकि एडवर्ड नॉर्टन इसमें अपनी एक अकेली तन्हा जिंदगी जी रहा होता है, उसकी जिंदगी में कोई खास गोल नहीं होता है, और अचानक से एक दिन उसकी मुलाकात हो जाती है ब्रैड पिट से। और ब्रैड पिट से मुलाकात होने के बाद ये दोनों रास्ते पे खड़े रह के फाइट करने लगते हैं, और वो देख के कई सारे लोग वहां पे जमा होते हैं। और ये देख के इन दोनों के दिमाग में ख्याल आता है कि क्यों ना हम एक फाइट क्लब शुरू करें, और फिर ये अंडरग्राउंड फाइट क्लब शुरू करते हैं जहां में फाइट होने लगती है। और फिर उसके बाद अचानक से कुछ ऐसा हो जाता है जो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताने वाला हूँ। वो देखने के बाद आपके पैरों तले भी जमीन खिसक जाएगी और इस फिल्म के जो किरदार है जिनके साथ ये हरकत होती है उनके पैरों तले भी जमीन खिसक जाती है। और वो वाला twist one of the best twist माना जाता है हॉलीवुड मूवीज की हिस्ट्री में। तो अगर आप ट्विस्ट एंडिंग वाली फिल्में देखना पसंद करते हो तो इस फिल्म को आप जरूर से देखिए। इसके बाद पांचवें नंबर पे आती है मूवी पैनिक रूम। इस मूवी की कहानी बहुत ही सिंपल है। एक घर रहता है और उस घर में एक बेटी और माँ वो घर खरीद लेते हैं और वहां पे रहने जाते हैं, और उसके अंदर एक रूम रहता है जिसको पैनिक रूम बोला जाता है। यानी अगर कोई तुम्हारे घर पे हमला करे या कुछ करे और तो तुमको उस पैनिक रूम में जाना है, उस पैनिक रूम के अंदर कोई जा नहीं सकता है, और वहां से जब तक वो पैनिक रूम के अंदर के लोग हैं वो बाहर आना नहीं चाहते तब तक नहीं आ सकते हैं। और ऐसे में उस घर में तीन चोर घुस आते हैं। ये जो लड़की और वो उसकी माँ है, ये दोनों उस कमरे में चले जाते हैं और उसके बाद फिर ऐसी ऐसी हरकतें होने लगती है।
जो देख के आपके बदन के रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप सोचते रहोगे कि भाई आगे होगा तो क्या होगा। तो भाई साहब सही में ये film one of the best edge of seat thriller type film है, तो इसको आप जरूर से देख लीजिएगा। इसके बाद 6 नंबर पे फिल्म आती है ज़ोडिएक। ज़ोडिएक फिल्म है एक ऐसे सीरियल किलर के ऊपर जो ज़ोडिएक साइंस देख के लोगों के कत्ल कर रहा है। और ये फिल्म जो है ये कोई फिक्शनल फिल्म नहीं है, बल्कि इस फिल्म को एक वाकई में 1960s में एक ज़ोडिएक किलर था उसके ऊपर आधारित बनाया गया है। इस फिल्म का हालांकि लीड कैरेक्टर है जैक जिलेनहाल, लेकिन इस फिल्म में उतना ही अहम रोल निभाया है रॉबर्ट डाउनी जूनियर और मार्क रफेलो ने। ये फिल्म आयरन मैन और the Avengers के पहले की है। इन तीनों की भी केमिस्ट्री इस फिल्म में देखने में लाजवाब थी। तो क्या इस फिल्म में जो जैक जिलेनहाल का कैरेक्टर है वो कातिल को ढूंढने में कामयाब हो पाता है या नहीं हो पाता है, वो फिल्म के एंड में आपको देखने को मिलेगा। One of the best crime mystery thriller film में आज भी ये फिल्म गिनी जाती है। इसके बाद 7वें नंबर पे आपको देखनी है film the curious case of Benjamin Button. इस फिल्म की कंसेप्ट बिल्कुल ही अजीबोगरीब थी। इस फिल्म में जो लीड कैरेक्टर है जो ब्रैड पिट ने प्ले किया हुआ है, ये पैदा ही एक बुढ़े के तौर पे होता है और ये इसकी जिंदगी जो है वो उल्टी चलने लगती है, धीरे धीरे इसकी हाइट घटने लगती है, धीरे धीरे वो जवान होने लगता है। ऐसे अजीबोगरीब उसकी जिंदगी रहती है और ऐसे में उसके लाइफ में एक लड़की आती है, तो क्या वो जिंदगी भर उसका साथ निभा पाती है या उसको बीच में ही छोड़ के चले जाना पड़ता है, वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। One of the best romantic fantasy film इस फिल्म को कहा जाता है। तो अगर आप कुछ अलग किस्म की फिल्में देखना पसंद करते हो तो इस फिल्म को भी आप जरूर से देख लेना। इसके बाद 8वें नंबर की जो फिल्म है ये David Fincher ने अब तक जितनी भी फिल्में बनाई उससे बिल्कुल डिफरेंट टाइप की फिल्म थी। इस फिल्म का नाम था the social network. Social network से ही आप समझ गए होंगे कि कुछ तो सोशल मीडिया के रिलेटेड है। हाँ भाई साहब, ये फिल्म थी मार्क जुकरबर्ग की बायोग्राफी। अभी मार्क जुकरबर्ग हालांकि अभी तक जिंदा है, लेकिन उस वक्त तक उन्होंने कैसे फेसबुक को बनाया, कैसे कैसे फेसबुक के लिए उन्होंने अपना स्ट्रगल किया और कैसे वो one of the top 10 billionaires में पहुंचे, उसकी दास्तान ये फिल्म है। तो मार्क जुकरबर्ग जैसे सक्सेसफुल फेसबुक के फाउंडर की फिल्म आपको देखनी है तो इस फिल्म को जरूर से देखिए। One of the finest film थी और इस फिल्म में मुझे तो ऐसा लग रहा था कि David Fincher को ऑस्कर मिल जाना चाहिए, लेकिन मिलते मिलते रह गया। लेकिन ये फिल्म ऑलमोस्ट कैटेगरीज में नॉमिनेटेड की थी उस साल के ऑस्कर में। इसके बाद 9 नंबर पे जो फिल्म आती है, इस फिल्म का नाम है the girl with the dragon tattoo. इस फिल्म में डैनियल क्रेग ने as a lead role play किया है और रूनी मारा जिसने एज अ लीड एक्ट्रेस का रोल प्ले किया हुआ है। तो इसमें रूनी मारा का जो कैरेक्टर है उसके साथ कुछ गलत चीजें होती है और वो उसको फेस करते रहती है क्योंकि वो अपने प्रॉब्लम्स में फंसी रहती है। और यहाँ पे हमारा जो डैनियल क्रेग का कैरेक्टर है उसको एक बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट रहता है, वो अपने आइलैंड पे बुला लेता है जहाँ पे वो अपनी जिंदगी गुजार रहा है और उसकी पूरी फैमिली उस आइलैंड पे बसी हुई है। तो वो बुलाता इसके लिए है कि 40 साल पहले उनके घर की एक लड़की गायब हो गई है। अब वो लड़की क्या जिंदा है, क्या मर गई, उसके साथ एग्जैक्टली क्या हुआ और उसके साथ अगर कुछ हादसा हुआ या उसके साथ किसी ने कुछ किया है तो वो करने वाला कौन है, उसको खोजने का काम वो डैनियल क्रेग को देता है। तो क्या ये सब चीज करने में डैनियल क्रेग कामयाब हो पाता है? रूनी मारा का जो कैरेक्टर है, क्या उसका और डैनियल क्रेग का आगे जाके कुछ संबंध आता है, क्या होता है क्या नहीं होता है, वो सब आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। One of the finest mystery thriller film है ये, इसको आप जरूर से देखना। लेकिन इस फिल्म में कुछ ऐसे ऐसे सीन हैं जो आप आपके फैमिली के साथ नहीं देख सकते। लिटरली न्यूड सीन है और डिस्टर्बिंग सीन है। इस फिल्म को आप जरूर से देखिए, लेकिन अकेले में देखिए। इसके बाद 10वें नंबर की जो फिल्म आती है, इस फिल्म का नाम है गॉन गर्ल। भाई one of the finest film of David Fincher's career. भाई साहब इस फिल्म में जिस एक्टर ने लीड रोल प्ले किया है उसका नाम है बेन एफ्लेक, जिसको आप ऑलरेडी बैटमैन वर्सेस सुपरमैन और जस्टिस लीग जैसी फिल्मों में बैटमैन का रोल प्ले करते हुए देखे होंगे। लेकिन ये फिल्म स्पेशल साबित होती है रोजामंड पाइक के वजह से। रोजामंड पाइक ने जो लीड रोल प्ले किया है एज अ एक्ट्रेस इस फिल्म में, भाई साहब आप उसकी एक्टिंग देख के ना आपके बदन पे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ऐसी ऐसी हरकतें करते हुए वो आपको इस फिल्म में दिखेगी ना, सही में आप चौके बिना नहीं रहोगे। इस फिल्म की स्टार्ट कुछ इस तरह से होती है, जब सुबह बेन एफ्लेक उठता है तो उसकी बीवी यानी रोजामंड पाइक अचानक गायब हो जाती है। अब वो कहाँ चली गई है, किधर गई है, ये किसी को पता नहीं है। पूरी मीडिया उसके घर के सामने आके बैठी हुई है, उसको सवाल पूछ रही है कि भाई कहाँ गई, क्या हुआ। किसी किसी को ये भी शक आता है कि हस्बैंड ने अपनी बीवी को मार दिया कि क्या हुआ। लेकिन जब यहाँ पे उसके साथ एग्जैक्टली क्या हुआ वो आपको दिखने लगता है। और उन सीन्स में इस फिल्म की जो एक्ट्रेस है रोजामंड, उसने जिस तरह की एक्टिंग की है ना, भाई साहब खतरनाक है, काबिले तारीफ है। मतलब मैं सोचता हूँ कि इस फिल्म के लिए उसको ऑस्कर क्यों नहीं मिला। हालांकि नॉमिनेशन हुआ था लेकिन ऑस्कर नहीं मिल पाया। लेकिन एक ऑस्कर विनिंग परफॉर्मेंस के लेवल का परफॉर्मेंस देखना है तो इस फिल्म को आप जरूर से देखिए। इसके बाद 11वें नंबर पे इन्होंने फिल्म बनाई मैंक। तो हालांकि मैंक उस बंदे का नाम है जिसने सिटीजन केन नाम की दुनिया की सबसे बेस्ट फिल्म है उसको हरमन जे मैंकीविक्स ने लिखा था। इसको इतना लंबा नाम से जानने के बजाय लोग मैंक के नाम से जानते हैं। और इस फिल्म को सिर्फ एकमात्र ऑस्कर मिला था और वो था बेस्ट ओरिजिनल स्क्रीन प्ले का, जो मैंक ने लिखा था। तो उसने वो किस तरीके से ये कहानी लिखी, उसके पीछे कौन इंस्पिरेशन रहा और किस तरीके से वो जर्नी रही उनकी बेसिकली ये फिल्म लिखने की, उसके ऊपर ये फिल्म है। और ये फिल्म उस टाइम पीरियड की है जब ब्लैक एंड व्हाइट फिल्में बनती थी, तो इस वजह से इस फिल्म को भी ब्लैक एंड व्हाइट तौर पे बनाया गया है। और इस फिल्म का जो मेन एक्टर था गैरी ओल्डमैन, उसने काबिले तारीफ एक्टिंग भी की है। पर सही मायने में David Fincher का हार्डकोर फैन होने के वजह से, यहाँ तक कि मैंने उनकी the social network भी बहुत ज्यादा पसंद की थी बायोग्राफी फिल्म होने के बावजूद, ये फिल्म मैंक मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, बहुत ही एवरेज लगी। पता नहीं क्यों इसको इतने ऑस्कर नॉमिनेशंस मिले और क्यों लोगों ने इसको इतना पसंद किया। एक्टिंग वाइज फिल्म अच्छी थी, लेकिन story wise, screen play wise इतनी बोर की कि कई बार मुझे ये फिल्म बंद करने का मन कर रहा था। लेकिन David Fincher की फिल्म है, आगे कुछ होगा आगे कुछ होगा सोच के देखता रहा और एंड में मेरे हाथ में निराशा ही लगी। बाकी देखनी कि नहीं देखनी ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद 12वें नंबर पे आई है David Fincher की पिछले साल की film the killer. The killer में माइकल फैसबेंडर ने किलर का रोल प्ले किया है। मतलब अब तक हम क्या सुनते हैं कि कोई एक किलर रहता है या असैसिन रहता है, वो किसी की जान लेता है और भाग जाता है। लेकिन कभी किसी ने एक किलर की जिंदगी कैसी होती है, किस तरीके से उसको कत्ल करने के लिए एक स्पेसिफिक जगह पे पहुंचना पड़ता है, उसके लिए कितना स्टडी करना पड़ता है, कितना पेशेंस से कुछ कई घंटों तक एक जगह पे बैठना पड़ता है, और सिर्फ वो एक पल जब उसका निशाना, मतलब जिसको उसको खत्म करना है वो उसके सामने आए और वो गोली चला दे, उस एक पल के लिए उसको कितना इंतजार करना पड़ता है, इसके पीछे की कहानी आज तक किसी ने नहीं दिखाई जितनी खूबसूरती से the killer में दिखाई गई है। और फिर जब वो कत्ल करने ही वाला होता है तो कुछ ऐसा घटता है जो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, और उसके बाद ये किलर की जिंदगी उथल पुथल हो जाती है, तबाह हो जाती है एक तरह से। और फिर इसको जिस तरीके से भागना पड़ता है, तो क्या उससे वो सामना करके अपने आप को बचा पाता है या इसकी खुद की जिंदगी तबाह होती है, वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। One of the finest David Fincher movie है। ये टिपिकल मिस्ट्री फिल्मों जैसी नहीं है, थोड़ी डिफरेंट काइंड की है, लेकिन देखने में मुझे बहुत ज्यादा मजा आया। और अभी तक David Fincher ने उनके आगे आने वाली कोई भी फिल्म अनाउंस नहीं की है। तो इतनी ही रही David Fincher की ऑल मूवीज की लिस्ट। आपको ये कैसी लगी, इसमें की कौन कौन सी मूवीज आपने ऑलरेडी देखी है और जो आपने पसंद की है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।